देवास के बगली में रविवार को स्थानिय टौकिट चौराहे पर सर्व ब्रामन समाज और परशूराम सेना ने रविवार को जहरखंट के मुख्यमंत्री के खिलाफ रौश व्यक्ति किया है परशूराम सेना के जुलाद दक्ष पंडित विजेंदर तिवारी ने बताया कि मुख्यमंत्री द्वारा गडवा जुले में कारिकरम के दौरान ब्रामन समाज के विरोध अमर्यादित भाषा का प्रयोग किया था ब्राह्मन समाज के प्रवक्ता पंडित राकेश नागुरी ने बताया कि ब्राह्मन का सम्मान नहीं तो सरकार नहीं ब्राह्मन समाज के लोगों को पहले से ही सरकार शोशन कर रही है कोई भी सरकारी योजना में ब्राह्मन समुदाय को लाब नहीं दिया जाता है इस दोरान हाट पे पलिया ब्रहमन समाज की मीडिया प्रभाडी पंदित देविंद्र दुबे साहित बड़ी तालात में आसपास की समाज बंदू पस्तत थे जर्भर कंद सियन पूर्दावार अपने सद्या हँआ जब जब ब्रह्मान बोला है राशिया सुन्दोला है जर्कन पूर्दावार आज शरव ग्रहामन समाज भागा लीद दुवारा रगुवर दास जर्कन के मुख्यमंत्री के दिये गया ब्रहामन समाज के विरुद्ट बयान के लिए हम उनकी कड़ी निंदा करते हैं विरोध प्रोध प्रोधशन हमारा तब तक जारी रहेगा जब तक की जारगन के पूरू मुख्यमंत्री अपना बयान वापस नहीं ले लेते हैं हम पुर्य समाजगन इसकी गोर इनके बयान की गोर परसना करते हैं निंदा गरते हैं और हमारा विरोध तब तक जारी रहेगा जब तक की यह बयान अपना वह वापस नहीं ले लेते हैं आप उसके लिए गरोध में सब्ढमा समाज में आज बाधी तेसील मुक्हलाय पर उसके गरोध प्रहसन्द करते हुए उसके पूटले को जलाया कि क्या मांगई है आपकी मतलब वांगिया है कि रही समुदाइ चाहता है कि जारगन सेम निजग अपनानी सब्द इक है वापस लाएं और प्राम्मन समाज से ब्राम्मन की बेटियों से वह अपनी शमा यश्ण मांगे। हम ब्राम्मन समाज की ओर से आज विरोध वजर्शन कर रहे हैं जारकन के मुख्य मंत्री स्रीमान रगुद्ध रगुवर्दास जी द्वारा ब्राम्मन के विरुद्ध अपमान जलक चिपपणी की गई हैं हम यह मांग करते हैं कि वह इस प्रकार की अव्मार्यादित समय धर एक भाषा का प्रियोग ना करें अपने शब्द वापिस ले और ब्राम्मन समाज की वावनाओं को आत करने के लिए तुरंत शमा मांगे इसी बात के विरोध के लिए आज हमने उनका पुतला दहन किया है और जब तक वो अपने शब्द वापिस नहीं लेते हैं और शमा न कमिटी के लोगों द्वारा फूल बर्चाकर जबरजस्त उस्ता के साथ स्वागत किया गया मुरेना नैशनल हाईवे से क्रोधा नहर के पास की रेथ से भरे ट्रेक्टर ट्रॉली ने कार को टकर मार्दी टकर में घायल हुए लोगों को लाने गई पुलिस पार्टी पर बेक ओफ खनन माफियाओं ने फाइरिंग की वही पुलिस ने भी जवाविम फाइरिंग की सिविल लाइन थाना पुलिस ने लगभग 30 लोगों पर हत्या के प्रयाज साई 307 की धाराओं में मामला दर्च किया है